दरवेंगा जिला के कुछे सुरास्थान पढखन के अंदरगर सतीघाट बलॉक में और ये जो पंचायत में मैं बढ़ा हूँ ये पंचायत का नाम है बेव पंचायत और ये इस वक्त सुल्तान पुर्गाउं में है हमारे बीच मौझूद है भावी उम्मीदवार है इनका नाम उदय चंद्र यादर जी है हमारे बीच मौझूद है हम उनसे कुछ बाचित करें हैं क्योंकि इस वक्त ये पंचायत समीती के पत्के उम्मीदवार है और पंचायत समीती का जो काम होता है किस तिरह इनका क्या खास मुद्दा है कि पंचे समीति में नहींती है अतनी सारे इंजनाई नहीं होता है हंचे समीतिस का कार्च थूरा सा बढ़ा दिया गया है जब से पहले अब अपना पड़िक Everyone रिश जात razor ओप take last पंचयत में बदलग इसलिए लगना चाहता है चूंकि इनके पंचयत में बहुत सारे पंचयत समीती के पर पर रहके जो योजनाई होता है जो पंचयत समीती से जनता को लाब मिलना चाहिए वो लाब साइद नहीं मिला है क्या वाज सकते हैं? अन्यक सा लाव है. आज तक कोई लाव नहीं मिला है जन्ता को. जन्दा आशा से निरासा हो गया है. आप से क्या उम्आ रखें जन्ता जो आप जीत कराते हैं, तो आप से भी क्या उम्मिद रumbles? हमारे जीत को जब हम आएंगे तो जनता के सामने कभी भी एकदम पूरा विश्वास के साथ में का रहा हूं की तो जो जनता का अधिकार मिलेगा वो हम जनता के घर घर पहुचाएंगे जनता का आवसर्ता का पूल प्लेक से हम सयोग करेंगे लेकिन मैं पंचाय्ट समीथी के पद के लिए चुनाव लदना चाहत भू है। इसा क्याद लगा आपको अपके पंचायित में खमी जिसके वाज़े से आपको पंचायित चुनाओ लगने पर या फिर जनता की जो समस्याई दिखी या पंचायित ऐ कुछ इब ऊछी के आख vara देखी इसके वाज़े सब्गल से शुनाओ लगने पर जन्ता ने पांग साल समीति पोश्यून को आगे पुर्ग्रेश के लिए आगे बढ़ाया, लेकिन पांच साल के अंतरगत, अब की बार जो जन्ता कुछ नहीं बेर पंचायत में पुर्वी से, एक्ठो प्यो ओजना, लाव, सुल्टानपूर, रमबारी, सन्रोली, अवेर, जो भी गाम है, परचंदा, एक ठोकाज उस पंचायत में पुर्वी से नहीं हुआ, इसलिए जन्ता उमीद किया कि दूसर पत्यासरी आएगा, उबाओं, जो हमारा कल्यान होगा, बिधातिन के, परिवारी कलाव, जो भी लाव होगा, उससे हमको सहयोग मिलेगा, जन्ता न समहारा साथा, यानि जन्ता को भरोसा दिलाया थी, हम पूरा आनेक सा बिधातिन सर परिवारी कलाव, जो भी सयोग हमसे हुआ, अवास में जहां तक भी सयोग हुआ, तो पूरा जन्ता को हम सयोग किये, अचा आप अपने कोछ से या अपने परियास से इस पाँच साल में जन्ता के बीच में, यानि आप पटिनीधी नहीं रहने के बावजूद, आपने किपनी लोग का मदल किया? हम परती निधी नहीं रहने के बाग जूद कौम से कौम दो हजार जनता को हरेक बात को हरेक विचार को हरेक लाब को घर घर जाको दिन रात पौंच साल एक मजदूर के नाथे उसको संकलत को दूर किया और हरेक पलिवार को अनेक अनेक लाब पहुंचाया परिवारिक लाब जो भी काम हुआ तो घर घर जाको जनता को घर बैठे कागज पतर लेको अनेशता जहां से काम हुआ वहां से जनता को लाग हर अपस्तिती में हुआ संगर्ख लरको महां तक पहुंचाया इसलिए मेरे पर जनता फूस है अभी की बार हम जो चुनाव लर रहे हैं तो जनता के समीति पाद के लिए अभी बार पुर्वी से उदेचंद्रियादव समीति पाद के लिए उमीदबार अब की बार जो हार संगर से ठरा रहेगा और लड़ेगा यानि पंचायट में बदलाव आएगा जो जनता को पंच साल में एफ्धो भी जो हार जो भी हमारे पास लावा आएगा हर एक आदमी के विज्धत करको जनता के एक-एक समस्या को सुनेंगे और एक-एक लाव घर तक पहुंचाएंगे जनता को कहुं जाने का भठतने का लालसा नहीं रहेगा